ग्रेनी होरर स्टोरी पार्ट डेखनेस पहले पार्ट वन जरूर देखे लिंक संदूर में है दोस्तों हमने पार्ट वन में देखा कि टिंकू और सोनो एक बुड़े अंकल को बचाने ग्रेनी के घर में 大गord और ग्रेनी टिंको और सोनी की बाते सुनके उनके पास आजाता है तभी ग्रेनी आके अपने लकड़ी के बैट से उसके सिर पे मार देती है सोनु फर्स देगे जाता है पिंको तुझ इतना चाहे उतना भाग ले मैं तो तुझे पकड़ के ही मानूंगी पिंकी सोनु को कॉल करती है कि वो सही सलामत घर पहुच गया नहीं लेकिन सोनु कॉल नहीं उठाता है पिंकी बहुत परिशान हो जाती है पिंकी को ग्रैनी का घर दिखाई परता है पिंकी ग्रैनी के घर में चली जाती है मुझे यसा लगता है कि तिंकी और सोनु ग्रैनी के घर में पसे हुए हैं मुझे जाकर देखना चाहिए उन्हें बचाना चाहिए अरे तिंकी तुम इतने डरे हुए क्यों हो और सोनु कहा है पिंकी और टिंको जब रोम से बाहर आते हैं तो देखते हैं कि सोनु फर्स बेबिहोस पड़ा होता है तिंको ग्रैनी ने तो सोनु को मार दिया है देखो उसके सर से कितना खोन निकल रहा है चलो हम इसे यहां से ले चलते हैं पिंकी और टिंको सोनु को लेकी जाने लगते हैं और घर के दुसरे रोम में पहुंच जाते हैं तबी वे देखते हैं कि ग्रेनी उस बोड़े अंकल के सिर और हाथ हो काड़ दी होती है ये देखके पिंकी जोर जोर से चिलाने लगती है पिंकी जल्दी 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 यहाँ से मज़े बहुत अल्य नहाँ है पिंकी और टिंको सोनो को लेके जल्दी जल्दी घर के बाहर की तरफ जाने लगते हैं ग्रेनी फिर से उन्हें देख लेती है ग्रेनी जल्दी से घर के बाहर आजाती है पिंकी और टिंको सोनो को ग्रेनी के घर से बाहर लेके आजाते हैं तब है ग्रेनी उनके सामने आजाती है और टिंको को मारने के लिए अपने बैट को उठाती है तुम मेरे टिंकु को मारेंगी ये ले ये ले ये ले बुजा पिंकी ग्रैनी को मार मार के बिबोस कर देती है फिर टिंकु और पिंकी सोनो को लेके घर के तरफ निकल परते हैं पिंकु तुमने ये अच्छा नहीं किया मैं तुमें छोड़ूंगी नहीं तो दोस्तों अगर ये वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें